भारत माता की। सारे साथियों के हाथ ऊपर आने चाहिए, ये डिसाइसिव मोमेंट है। भारत माता की, भारत माता की। आप सब साथी, क्रांतिकारी साथी, आम आदमी पार्टी के क्रांतिकारी साथियों को सत सत नमन। आप हैं तो हम हैं, अगर आप नहीं हैं तो हम नहीं हैं। साथियों, अभी जो कमांडो भाई ने और उनके पहले जो विधायक महोदय ने, मैं विधायक मानने लगा हूं इनको, ठीक है ना, गलत तो नहीं कर रहा हूं, ठीक है। आज का ये यहां की मीटिंग इस कारण से है कि जो आखिरी की जरूरतें हैं, जो आखिरी की तैयारियां हैं, उनमें कहीं चूक ना हो जाए, क्योंकि कहीं हम सक्सेस में, सफलता में इतने ना मदमस्त हो जाएं कि भूल ही जाएं कि भाई भी चुनाव होना बाकी है, है कि नहीं? चुनाव कब है? चार फरवरी को। उस दिन क्या और होगा? Punjab आजाद होगा। Punjab की आजादी है। किससे आजादी है? आज मैं भी श्यामपुरा साहब के साथ गया था दो चार सभाओं के अंदर। मैं कुछ दिनों पहले Jaliawalabagh गया था, वहां देखा कि दो सौ लोगों की मौतें हुई थी उस दिन, और वहां पे बकायदा बने हुए हैं बुलेट्स के निशान दीवालों में, यहां पे ये गोली लगी थी, यहां पे ये गोली लगी थी। तुरंत मुझे ख्याल आया कि आज का Jaliawalabagh पूरा Punjab बना हुआ है। चिट्टे की गोलियों से मजीठिया ने पूरे Punjab में लाखों युवाओं को मार दिया। गलती नहीं कह रहा मैं, General Dyer हो गया है मजीठिया, और इस मजीठिया को मारना बहुत जरूरी है। इसका साथ देने वाले कैप्टन को मारना बहुत जरूरी है। कैसे मरेगा ये? हम सब Udham Singh खड़े हैं यहां पे आज। इस बार बुलेट से नहीं, इस बार बैलेट से मारेंगे, अपने वोट से मारेंगे। ये General Dyer रूपी मजीठिया और उसके साथ देने वाले कैप्टन को सारे Punjab के Udham Singh मिलकर के चार फरवरी को अपनी बैलेट अपने वोट से मार डालेंगे। ये बदला लेने का समय है। इन लोगों ने गुरुओं की धरती को बेशर्मी से इतना बदनाम कर दिया। शर्म आनी चाहिए, डूब मरने चाहिए इनको। देखिए, मैं तो दिल्ली वाला हूं, कमांडो दिल्ली वाला है, हमें कोई यहां पे ना तो चेयरमैन बना जैसे कहा श्यामपुरा साहब ने, ना मंत्री बनना, ना एम एल ए बनना, ना कोई एम पी बनना है। यहां पे हम इसलिए आए कि Punjab गुरुओं की धरती पूरे देश को दिशा देगा।
तो हमारा लालच है, साडे भी लालच है। लालच की है, जब Punjab दिशा देगा तो पूरे हिंदुस्तान में लहर फैलेगा। Punjab वो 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 धरती है जिसने जब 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 भारत माता ने आह्वान किया तब तब त्याग किया। गलती नहीं कह रहा मैं। आप गुरु साहबान की जिंदगी देख लो, दसवीं पातशाही ने अपने चारों बेटों को कुर्बानी दे दी, दी कि नहीं दी? किसके लिए दी थी? कि मजीठिया यहां बैठ के चिट्टे बेचेगा? शर्म आनी चाहिए इनको। ये सिख परंपरा के नाम पे कलंक है, ये बादल कलंक है, ये मजीठिया कलंक है, ये कैप्टन कलंक है। साथियों, आप सब एक एक करके आप वो उधम सिंह हो जिन्होंने की अपने बैलेट की ताकत दिखवानी है Punjab में, बताना है कि किस तरह से इस बार फतेह पानी है। और ये कोई छोटा मोटा काम नहीं है जो आप कर रहे हो। आपके नाम जब इतिहास में लिखे जाएंगे तब आपके परपोते पोते पढ़ेंगे, वो हमारा दादा भी था जी, हमारे दादे ने भी उस वक्त अपना कंट्रीब्यूशन किया था। गलती नहीं कह रहा, आप इमेजिन नहीं कर सकते हो। देखो जिस वक्त शहीद भगत सिंह थे, उधम सिंह थे, हमारे जैसे ही थे, गलती नहीं कह रहा। अब आज याद करते हैं, ओ हो ये वीर, देखो उनके बराबर तो हम नहीं हो सकते, लेकिन उनसे प्रेरणा जरूर ले सकते हैं। उनकी प्रेरणा लेकर के जिस तरह से उन्होंने कुर्बानियां दी देश के लिए, कुर्बानियां दी Punjab के लिए, आज मौका है हमारे बीच। और कुर्बानी के नाम पे हम क्या मांग, क्या करना है हमें? ये जो आखिरी का दस दिन है, जैसे कमांडो ने कहा, आखिरी का दस दिन ना हमने सोना है ना किसी को सोने देना है, है ना? ये युद्ध है, ये धर्म युद्ध है। तनिक सी चूक हुई कि काम खराब हो जाएगा। हमें चूकना नहीं है, ना सोना है ना किसी को सोने देना है साथियों। और मैं पिछली सरकार में मंत्री था, कानून मंत्री था, आपने देखा होगा मुझे उंगली वाला फोटो याद है कि नहीं याद है? जिस इसको याद है, वो टीवी के ऊपर उसको कह रहा था डी सी पी को एक्शन ले। जब अरविंद जी को किसी ने पूछा इंटरव्यू में, अरे भाई साहब वो तो आपके मंत्री ने ऐसे कर दिया, कहा कि ऐसा काम आजादी के पहले कोई परवाना क्या करता था। मंत्री होकर के पूरे ठंड में रात के सात घंटे खड़े होके वो पुलिस को यह कह रहा है कि तू वहां पे एक्शन ले, जहां से साढ़े चार लाख रुपया रोजाना की कमाई होती थी। तेरह परसेंट वोट पड़े थे मुझे दो हज़ार तेरह में, और वही वोट कन्वर्ट हो कितने हो गए? पचानवे परसेंट दो हज़ार पंद्रह में।
तो भाई कोर्ट कुछ भी करे, आपके जो सिस्टम व्यवस्था है, जो पुलिस है, जो उस वक्त का सरकार है, कुछ भी करे, जनता मालिक है। जनता ने अपना दे दिया प्रूफ, गलती नहीं कह रहे जी। ये आपको करके दिखाना है Punjab में कि जब आप बना के भेजोगे श्यामपुरा जी को एम एल ए, जब मंत्री बने, तो जब ये यहां पे उस ताकत से, उसी विश्वास से, उसी है ना, जित अपने अंदर ऊर्जा से जब ताकत यहां करके दिखाएंगे, जब मजीठिया के लोग यहां से भागेंगे, जब पुलिस वाले फर्जी पर्चे करने से डरेंगे, जब खत्म हो जाएगा, थानेदार कपेगा। कमांडो को याद होगा जब पहली बार हमारी सरकार बनी तो आपको पता नहीं याद है कि नहीं, तो अरुण जी ने कहा अपने स्टेज से कि भैया अगर कोई घूस मांगे, घूस तो यहां तो गलत शब्द है, कोई ब्राइब मांगे तो मना मत करना, रिश्वत मांगे तो मना मत करना, याद है कि नहीं? रिकॉर्ड कर लेना। उनके एक स्टेटमेंट से पूरे दिल्ली में हाहाकार मच गया। मुझे पर्सनल इंफॉर्मेशन है, सत्तर में से पचपन से साठ एस एच ओ ने अपने अपने डी सी पी को बोला कि जी हमें नौकरी नहीं करनी। थानेदारों ने डी सी पी को बोला हमें नौकरी नहीं करनी। क्यों नहीं करनी? भाई साहब पता नहीं क्या करेगा ये आदमी, ठीक है ना। ये ये गर्व की बात है। और डी सी पी ने बकायदा बोला कि भैया गलत मत करना, अगर गलत कर दिया तो हम नहीं बचा पाएंगे। जब मोदी जी दूसरी बार सरकार में आए तो पहला काम उन्होंने क्या किया, जो हमारे पास डंडा था, ए सी बी का डंडा था, एंटी करप्शन ब्रांच का जो डंडा था, उस डंडे को छीन लिया, है ना। डर था कि सारे भ्रष्ट जेल जाएंगे। साथियों, ये मौका बड़ा ऐतिहासिक है, बहुत ऐतिहासिक है। आप उस इतिहास का हिस्सा हो। मैं आपको नमन करता हूं, मैं आपको मुबारकबाद देता हूं कि जब इतिहास लिखा जाएगा Punjab का तो लिखा जाएगा फलाने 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 साथियों ने उस वक्त साथ दिया था बदलाव का, है ना। और ये बदलाव आपके नाम, ये बदलाव Punjab के नाम। भाई Punjab ਤੁਹਾਡਾ है, है कि नहीं? Punjab से बदलाव बदलाव होएगा, फायदा किन्नू होएगा? ਤੁਹਾਨੂੰ होएगा, है कि नहीं? अच्छा, हमें क्या फायदा होगा जब Punjab बदलेगा? तो मैं देखो, मैं पांच साउथ में राज्य हैं, तमिलनाडु, पौंडीचेरी, केरला, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश और अंडमान निकोबार, लक्षद्वीप दो यूनियन टेरिटरी है। ये सारे मेरे पास है, मैं इंचार्ज हूं इन, इन, इन सातों का। वहां पे लोग आशा कर रहे हैं, वेट कर रहे हैं कि Punjab में बदलाव हो और यहां बदलाव की बीज डल जाए। मैं ਤੁਹਾਨੂੰ ये कह रहा, तमिलनाडु वर्गा राज्य जिथे हिंदी वाले जड़ी जिन्नी पार्टी है उनको पुछदा नहीं, ठीक है ना। बी जे पी बड़ी मुश्किल दे नाल एक सीट लेके आई पिछली बार, वहां पे लोग इंतजार कर रहे हैं कि जी Punjab में बदलाव हो। आपका पूरा देश ऋणी रहेगा, बता दूं मैं आपको, पूरा देश और Punjab का ऋणी हमेशा रहा है और हमेशा रहेगा।
तो Punjab का ऋणी पूरा देश रहा है, लेकिन इस बार स्पेशल आपने जो काम करना है वो करके दिखा दो। सोना नहीं, ना किसी को सोने देना। साथ ही दो बात जो अपने बिल्कुल मूल है। आज मैं गांव में गया था, देखो जैसे श्यामपुरा जी ने कहा, हर घर में लोग कह रहे हैं भाई साहब झाड़ू लग रही है, हाँ झाड़ू लग रही है, लेकिन वो झंडे लगे हुए उसके अकालियों के। कह रहे जी क्या करें, गुंडा कर दी इनकी। मालवा क्षेत्र में लोगों ने बोर्ड लगा दिए अपने घर के बाहर, गांव के बाहर बोर्ड लगा दिए, कैप्टन ते बादल नो एंट्री। समझ रहे हो ना? ए तुसी करके दिखाना है थे वो कितना होएगा? हर गांव के अंदर कोई दस एक बीस लोग जो बड़े मजबूत वाले हैं उनको चुन लो, उनको बोलो भाई साहब अब तो बदलाव हो गया, फतेह हो गई। कहीं इतिहास में ये ना लिखा जाए कि जी माझा क्षेत्र में थोड़े कमजोर लोग थे, उनको हिम्मत नहीं थी। भाई भगत सिंह के वंशज हैं, गुरुओं के वंशज हैं, तो गलती नहीं कह रहे जी। उस बहादुर जिसने कि तेईस साल की उम्र में क्या करने दिया, आज तक उनके राइटिंग्स की पीएचडी थीसिस होती है, पीएचडी लोग अर्न करते हैं भगत सिंह के राइटिंग्स के ऊपर। तो एक बार अपने अपने गांव में जिन जिन क्षेत्र में हमारा ड्यूटी लगा हुआ है वहां वहां जाएं, दस बीस पचास जितने भी लोग ढूंढ सकते हैं जो हिम्मत वाले हैं, जो लगा सकते हैं, वो लगा दे झंडे। फिर क्या करना है, एक एक टीम चले, श्यामपुरा साहब एक टीम चले जो कि अपने हर घर में स्टिकर लगा दे। स्टिकर हर घर में लगना चाहिए, एक भी बुआ ना बचे, एक भी दरवाजा ना बचे, एक भी घर ना बचे जो बगैर स्टिकर का हो। स्टिकर और पोस्टर। और मैं ऊपर वाले के सौ खा के कहता हूं आपको, आप बहुत मजबूत हो। ये कायर मजीठिया के लोग, ये कायर कैप्टन के लोग आपको हाथ नहीं लगाएंगे। ख्याल रख लेना, मेरी बात लिख लेना कहीं भी। आप हिम्मत तो करो, निकलो तो सही, उनको पता है आप जीत रहे हो। आज मैं कांग्रेस के नेताओं से भी मिला, कह रहे भाई साहब जीत रहे हो आप। आज मैं अकालियों से मिला, कह रहे भाई साहब जीत रहे हो आप। पूरे पिंड में दो घर छोड़ के जो कि उनके रोटी पे पलते होंगे, जो उनके टुकड़ों पे पलते होंगे, दो घर छोड़ के पूरा पूरा का पिंड आपका हो गया। बताओ और क्या चाहिए? ये ताकत कहां से आ रही है? तो पहली चीज, हर गांव के अंदर हमने जो जितने सर्कल इंचार्ज, जितने बूथ इंचार्ज हैं, जैसा कमांडो ने कहा, श्यामपुरा साहब पूरी लिस्ट देख लेंगे। देखो ये बहुत, क्योंकि हमारे पास तो जितने पैसे उनके पास हैं, जितने उन्होंने लूटे हैं Punjab को, उसका zero point zero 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 one percent भी नहीं होगा पैसे। तो हमारे पास पैसे हमारे पास नहीं है। हमारे पास क्या है? हमारे पास आप हैं, हमारे पास आप हैं, आप ही हमारे सब कुछ हैं। अगर आपने अपने पैर अंगद की तरह जमा दिए तो क्या मजीठिया और क्या कैप्टन।
आपने देखा होगा किस तरह से आज के आजकल जो स्टेटमेंट आ रहे हैं कैप्टन साहब के और वो कोई अकाली के नेता के भी आए हैं कि एन आर आई जो बाहर से आए वो भाग जाएं यहां से, उनको भगाओ बाहर। अरे भाई एन आर आई वही हैं जो कि तुम्हारी गंदी नीतियों के कारण Punjab छोड़ के गए थे। वो अपने पिंड वापस आना चाहते हैं, वो अपने माँ बाप के पास रहना चाहते हैं, वो अपने गांव में रहना चाहते हैं। उनका हक है, ये गलती नहीं कह रहे जी, उनका हक है। इनको शर्म आनी चाहिए ऐसे स्टेटमेंट देने से। इनको शर्म आना चाहिए था कि भैया ये लोग वो हैं जो हमारी गलत नीतियों के कारण बाहर गए थे, कनाडा चले गए बेचारे अकेले में। भाई साहब मैं कतर गया था अपने सिख भाइयों से मिलने के लिए, पंजाबी भाइयों से मिलने के लिए। कतर के अंदर वो छोटे छोटे रैक बना करके लोग रह रहे हैं। कितनी तनख्वाह मिल रही? तेरह हजार, बीस हजार। अरे डूब मरना चाहिए बादलों को, डूब मरना चाहिए कैप्टन को। गुरुओं की धरती से वो छोड़ के, अपना वतन छोड़ के, अपने माँ बाप छोड़ करके आज पंजाबी, आज सिख मजबूर हो रहा है कतर में रहने के लिए। शर्म नहीं आती इनको? तो रैक्स में रह रहे हैं, एक कमरे में नौ नौ लोग, दस दस लोग रह रहे हैं। मैं देख के रात एक बार आंखों में आंसू आ गए कि ये पिंड छोड़ के, अपना वतन छोड़ के मजबूर है रहने को। क्यों मजबूर है इन सरकारों में? आपको सौ है उनकी सबकी। आपने ये सीट तो जीतनी जीतनी है। जितने आपके रिलेटिव्स हैं, जितने आपके दोस्त दोस्त हैं, जितने आपका परिवार पूरे Punjab में, सबको फोन करके बोलना है भैया यही मौका है, इतिहास हमें माफ नहीं करेगा अगर हमने साथ नहीं दिया। गलती नहीं कह रहे जी। तो पहला काम वो दस बीस लोग पहचान लो, झंडा लगवाओ वहां पे, सबने झंडा लगवाओ अपने अपने गांव के अंदर। दूसरा, हर गांव में नाई होता है, हर गांव में मैकेनिक होता है, हर गांव में बनिया होता है, हर गांव में ऐसे चार पांच दस पचास दुकान ऐसे होते हैं जो कि बड़ा यूज होता है, वहां पे भीड़ लगती है, है ना। उनके पास जाओ, उनके दुकानों में वो जरूर अपने स्टिकर लगाने हैं, उनको अपने तरफ कर लो, उन सबको अपने अपने तरफ कर लो। अगर जैसे नाई है, अब जितने लोग बाल कटवाने आएंगे या जितने लोग कुछ कराने आएंगे या जितने कुछ है ना, जैसे आपका मैकेनिक है, जैसे आप वो पंक्चर रिपेयर है, साइकिल जो साइकिल का पंक्चर रिपेयर करता है, और जब भी कोई वहां पे आएगा तो उसको बोलेगा भाई झाड़ू लगाना है। मुझे याद है जैसा आप यहां हो रहा है ना अभी, पहले चुनाव में चूंकि दो हज़ार तेरह में चुनाव हुआ था, उसमें भी डर, डर का माहौल था, डर का माहौल था। मेरे चुनाव में जो मेरा क्षेत्र है वहां पे श्यामपुरा जी एक हाथ में पांच हजार रुपया और दूसरे हाथ में गंगा जल ऐसा दिया। आरती मेहरा हमारे कैंडिडेट थी बी जे पी की, वो नेशनल स्पोक्स पर्सन रही है, नेशनल सेक्रेटरी रही है। अरविंद जी ने कहा था भैया सबसे ले लेना पैसे, जो पैसे दे पैसे ले लो, जो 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 कुछ भी दे ले लो। वोट डाला आम आदमी को, तो लोगों ने पांच हजार रुपया भी लिया और वोट डाला आम आदमी को।
ठीक है ना। हमने जनता को बोलना है कि तुम्हारे लुटे हुए पैसे हैं ये, तुम्हारे लुटे हुए पैसे ले लो, पैसे जितने पैसे दे रहे हैं ले लो, जो कुछ भी दे रहे हैं ले लो, ये तुम्हारे ही हैं। वोट डालो आम आदमी को। वोट, जैसे कि मैं अभी पौंडीचेरी में होके आया, बड़ा इंटरेस्टिंग सा है। पौंडीचेरी में एक बड़ी बुजुर्ग सी महिला झाड़ू लगा रही थी और उसको पूछा भाई कितनी आपकी दिहाड़ी है, तो कहा जी कि मुझे मिलता है जी एक सौ बीस रुपया रोज का। कहा जी मैंने मैंने कितना मिलना चाहिए? कहती दो सौ रुपया मिलना चाहिए था। तो कितना नुकसान हो गया एक दिन का? अस्सी रुपये हो गया। अब अस्सी का मतलब एक महीने में चौबीस सौ रुपया, मान लो ढाई हजार है, एक साल में तीस हजार, पांच साल में डेढ़ लाख हो गया कि नहीं हो गया? मैंने बोला जी आपने पिछले चुनाव में किसको वोट दिया? बोला फलाने को दिया। क्या क्यों दिया जी? हमको उसने वो गीजर दे दिया या सिलाई मशीन दे दिया, कुछ दे दिया। मैंने कितने का था जी? दस हजार का। कितना नुकसान हुआ आपका? डेढ़ लाख का। है कि नहीं? कितना नुकसान हुआ? वो माता समझ गई। हम पौंडीचेरी में चुनाव लड़ते लड़ते रह गए, लेकिन वहां पे ये बात ये बात फैल गई। मैंने कहा जी माता जी अगली बार जब आए ना, कहना कम से कम डेढ़ लाख रख दे, डेढ़ लाख रख, तब जाके वोट की प्रॉमिस करोगे, नहीं तो जो दे रख लो, बोलोगे जी झाड़ू को वोट देंगे। ठीक है ना। अच्छा, एक कहानी सुना देता हूं जो कि आपको यूज करना है, बड़ा इंटरेस्टिंग सा कहानी और बहुत पावरफुल कहानी है। स्टालिन रशिया में हुआ, सब जानते होंगे, जो जो हमारे साथी इतिहास के साथी है वो जानते होंगे स्टालिन। उसने क्या किया जी, अपनी पोलित ब्यूरो की मीटिंग बुलाई, जैसे आज हमने मीटिंग बुलाई है, और उसने पोलित ब्यूरो को समझा रहा है कि जनता के साथ कैसे बर्ताव करना है। एक मुर्गा अपने साथ लेके आया, क्या लेके आया? मुर्गा लेके आया। उसने मुर्गा की एक पंख निकाला, फिर दूसरा पंख निकाला, फिर तीसरा पंख निकाला, मुर्गा का खून निकलने लगा। वो रुका नहीं, निकालता ही रहा, निकालता ही रहा, निकालता रहा, मुर्गा नग्न हो गया। नंगे मुर्गे को उसने जमीन में फेंक दिया, जिंदा था मुर्गा। फिर उसने अपने पॉकेट से कुछ दाने निकाले और हाथ में दाने लेके गया उसके पास। मुर्गा दाना खाने लगा। हा? फिर अपने उन लोगों को बोलता है, ऐसे ही करना है जनता के साथ, उनको पहले मारो कूटो, शिक्षा ना दो, स्वास्थ्य ना दो, बेइज्जती करो, पर्चे कराओ, उनको पुड़ियां खिलाओ और आखिरी में दाने लेके चले जाओ। वो मुर्गा खाने लगेगा। यही हो रहा है ना, यही हो रहा है ना जी। चुनाव आ गया, हाँ जी बोलो जी सरदार साहब की कर दी थोड़े थे, सड़क बना देंगे, ट्यूबवेल लगा देंगे, ये करिए दी। अरे भाई तू चार महीने दस चार साल दस महीने कहां था, और तुम्हें तो फंडामेंटल बदलाव के लिए चुना था। देख लो इतिहास गवाह है, ऐसा कोई सरकार नहीं हिंदुस्तान में हुआ जिसने कि आम आदमी पार्टी के जैसा शिक्षा में सुधार जो दिल्ली में हुआ किया है। आम आदमी पार्टी, अरविंद केजरीवाल Shyampura ji, Somnath Bharti, commando Surendra, इन सबका मानना और आप सबका मानना है कि अगर आपने अच्छी शिक्षा दे दी, अच्छी प्राइमरी एजुकेशन दे दी, अच्छा हेल्थ केयर दे दिया, हमारा समाज अपने आप बढ़ जाएगा। देखो, कोई सरकार नहीं चाहती कि वहां की जनता पढ़ लिख जाए, कोई सरकार नहीं चाहती, ख्याल करना ये, कोई सरकार नहीं चाहती कि क्षेत्र की जनता मजबूत हो जाए। मजबूत आदमी तो सवाल पूछ लेगा, क्या भाई मजीठिया कितने बेच रहे तू? हाँ भाई कैप्टन साहब क्यों नहीं मजीठिया को पकड़ा आपने आज तक? वो क्यों जेल के बाहर है? कितने की डील हुई, कितने में बिके? गलती नहीं कह रहा, कितने बिके? ये कर सकता है कौन सवाल? जो पढ़ लिख गया हो, जो मजबूत हो गया हो। और ऐसा कौन चाहता है? वो सरकार चाहेगी जो कि आम आदमी को मजबूत करना चाहती है। अगर आम आदमी मजबूत नहीं हुआ तो कैसे बढ़ेगा Punjab? Punjab क्या इस फ्लाईओवर से बनता है? Punjab क्या उस सड़क से बनता है? Punjab बनता है पढ़े लिखे नौजवानों से। Punjab बनता है उन नौजवान जो कि डिग्री तो हाथ में है, नौकरी नहीं है। गलती नहीं कह रहे, अगर उनको नौकरी मिले। Punjab बनता है जब हमारे बुजुर्ग कह सकें कि हाँ जी हम यहाँ आदर से जी रहे। Punjab बनता है जब नशा यहाँ से खत्म हो जाए। Punjab बनता है जब अपने गुरुओं के उपदेश पे हम चल पाए। और दसवीं पातशाही ने कहा, जेको प्रेम खलन की चाह सिद्ध तरनी ये है। और हम सब प्रेम खेलने को उतारू हैं, है कि नहीं? ये डिसाइसिव मोमेंट है मेरे भाइयों। आपने कर दिया, फतेह हो गई, फतेह हो गई आपके, जैसे कमांडो कह रहे थे, लेकिन एक मिनट भी सोना नहीं है, ठीक है ना? आपके लिए बाइबल है, आपके लिए गुरु ग्रंथ साहब, ये जो क्या नाम है, जितने भी आपने गीता, कुरान, ये चारों धर्म ग्रंथ पढ़ लो, सब में लिखा है कि हम सब बराबर हैं। परमात्मा ने, अल्लाह ने, वाहेगुरु ने, गॉड ने सबको बराबरी का हक दिया है। और हम ये करके दिखा देंगे Punjab में कि किस तरह से बगैर धर्म का कार्ड खेले, बगैर धर्म को छेड़े, बगैर जाति को छेड़े हम कैसे सरकार बनाते हैं। और आप लोगों ने मिलकर के दिल्ली को निराश करना है। दिल्ली में आया था सत्तर में सड़सठ, आप लेके आओ वन वन सेवन में वन वन सेवन, है ना? और अपने ठाकुर साहब यहाँ कहीं खड़े थे, कहाँ चले गए? वो बड़े अच्छे से एग्जाम्पल देते हैं कि देखो जी, हम डॉक्टर के पास जाते बीमार हो जाती है। अब डॉक्टर ने हमने इलाज कराया, एक महीना हो गया, दो महीना हो गया, तीन महीना हो गया, इलाज नहीं होता, फिर क्या करते हैं? डॉक्टर बदलते हैं।
नया लेते कि नहीं लेते? और वही अकाली डॉक्टर, वही कांग्रेसी डॉक्टर, अरे भैया हो गया, इनसे थक लिया, इनसे नहीं सुधर रहा Punjab, Punjab सुधरेगा आपसे। श्यामपुरा जी नहीं जा रहे हैं विधानसभा, ख्याल रखना ये बात, जिस तरह से उन्होंने कहा, कमांडो ने कहा। आज कमांडो और सोमनाथ भारती, अरविंद केजरीवाल, मनीष सिसोदिया, ये सभी ऐसे विचरते हैं अपने अपने क्षेत्र में, ऐसे बगैर सिक्योरिटी ऐसे जाते हैं। मैं अपने क्षेत्र में रोजाना every day twenty four by seven available हूं, जब कभी जनता आ जाए। हम तो मानते हैं जी कि उनका उपकार है कि जनता मेरे पास आई, जो सेवा का मौका दिया, वो जो सेवा का मौका दिया, हम तो कहते हैं बड़ा बड़ा उसका उनका धन्यवाद करें। अच्छा, ये जो आपका वो है वोटिंग लिस्ट आपके बूथ का, वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है, ठीक है ना। उस डॉक्यूमेंट के ऊपर आपका चुनाव है। जैसा उसने कहा कि उसमें देख लो कितने लोग गायब हो चुके हैं, ठीक है ना, कितने लोगों की शादी हो चुकी है, कितने लोगों की मौत हो चुकी है, कितने लोग वहां जा चुके हैं, कितने फेक फेक वोटर्स हैं। उसका अध्ययन कर लो, पूरा पूरा अध्ययन कर लो। और अध्ययन करने के बाद आपके पास वो लिस्ट होगी कि भाई ये सारे वोटर्स नहीं हैं यहाँ पे, तो जो साथी वहां बैठने वाले हैं उस दिन, उन साथी के लिए डॉक्यूमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ख्याल रखना। अगर आपने उस डॉक्यूमेंट को, डॉक्यूमेंट की मास्टरी कर ली, आप चुनाव के, वो काशीराम कहा करता था, ये डॉक्यूमेंट जो है बड़ी इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है, वो डॉक्यूमेंट अगर आपने मास्टरी कर ली तो आपका काम हो गया, अकाली क्या कांग्रेसी क्या। और आप ऐसी मास्टरी कर लो अपने गांव के अंदर कि चुनाव के पहले भाजपा, अकाली, कांग्रेस सब कह दें भाई साहब इस बार डाल दो वोट आम आदमी पार्टी, कोई बात नहीं, ठीक है ना, ऐसा माहौल बना दो। सबको बहुत बहुत मुबारक। लेकिन लेकिन आपने लेकिन आपने पहली बात तो हर गांव में झंडे लगने चाहिए। दूसरी बात जो है इंपॉर्टेंट है, मोची वोची जितने मोची हैं, नाई है, मैकेनिक है, किराए वाला है, मल्लाला की दुकान है, सबकी सबके आओ लगाओ अपने अपने स्टिकर। एक भी घर स्टिकर के बगैर नहीं होना चाहिए। और आप बड़े निडरता के साथ हर गांव में जाओ। मैं आपको आज अपने अनुभव से कहता हूं, दो दिन, दो दिन से मैं घूम रहा हूं, मेरा अनुभव यह है कि हर कोई आपको वोट देने को तैयार है, हर कोई आपका झंडा लगाने को तैयार है, हर कोई आपका स्टिकर लगाने को तैयार है। आप में कमी है, आप पहुंचो, हर घर हुआ, बैठना नहीं है। अगर किसी का कोई सवाल हो स्पेसिफिक तो पूछ लो, कमांडो के पास है, मेरे पास अनुभव है, बताओ।
ਜੋ ਵੀ ਬੂਥ ਇੰਚਾਰਜ ਲੱਗੇ, ਉਹ ਦੂਸਰੇ ਬੂਥ ਇੰਚਾਰਜ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਚਾਰਜ ਦੇ ਕੇ ਜਾਵੇ ਵੀ ਕਿੰਨੀਆਂ ਵੋਟਾਂ ਪੈ ਗਈਆਂ।
ਇੱਕ ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਬੜੇ ਚੰਗੇ ਸਿਸਟਮ ਨਾਲ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਆ।
ਉਹਦੇ ਤੇ ਲਿਖਿਆ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ,
ਜਿਵੇਂ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ ਪਹਿਲਾਂ, ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਜੀ,
ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਕਿੰਨੀਆਂ ਵੋਟਾਂ ਪੈ ਗਈਆਂ ਨੇ।
ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੀ ਖਿਮਾ ਮੰਗਾ, ਹੋਇਆ ਉਹ ਵੀ ਚੁਟਕਲੇ ਵਾਲਾ ਕੰਮ। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸੋਮਨਾਥ ਭਾਰਤੀ, ਤੇ ਮੇਰੀ ਵੀ ਸੁੱਧ ਬੁੱਧ ਹੁਣ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਟਿਕਾਣੇ ਨਹੀਂ ਗਈ। ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿਤਾ ਉਮਾ ਭਾਰਤੀ, ਉਹ ਬੀਬੀ ਸੀਗੀ, ਉਹ ਮੈਂ ਉਹ।